हेलो फ्रेंड्स, आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने channel S M I I पे। दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे hidenberg की रिपोर्ट की, जिसके बाद के Adani group के स्टॉक्स में भूचाल आया हुआ है और कंटिन्यूसली इनके जो स्टॉक्स हैं नीचे गिर रहे हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो, three Adani group stocks down by 80% in a month and is hidenberg prediction accurate. तो दो दिन पहले की न्यूज़ है कि Adani group के स्टॉक्स में 80% के ज़्यादा फॉल देखने को मिल चुका है in the last one month. और क्या जो hidenberg की रिपोर्ट है या प्रेडिक्शन है वो सही साबित हो रही है? क्योंकि दोस्तों Adani group ने क्या किया, पहले बड़े-बड़े लोन्स लेके बैंकों से, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से बड़ा-बड़ा पैसा रेज किया और उसने अपने बिजनेस की एक्सपेंशन की। लेकिन उसके बाद क्या हुआ कि बैंक, ए, जो कंपनी थी, अडानी के स्टॉक्स थे, चाहे वो अडानी पोर्ट्स ले लो, चाहे वो अडानी इंटरप्राइजेज ले लो, अडानी गैस के स्टॉक्स ले लो, या कोई अडानी पावर का स्टॉक ले लो, या अडानी और स्टॉक ले लो, तो सारे जो Adani group के स्टॉक्स थे वो ए डेप्ट रिटर्न जो थे वो बन चुके थे, हाई डेप्ट कंपनीज बन चुकी थी। तो इसके कारण क्या हुआ, लोगों में जैसे ही hidenberg की रिपोर्ट आई, एक फियर आया, पैनिक आया, लोगों में सेलिंग शुरू हो गई। तो आइए इसका लेटेस्ट स्टेटस चेक कर लेते हैं। एंड तक जरूर हमारे वीडियो के साथ बने रहिएगा। सबसे पहले नए आए हो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस करें, इससे आपको हमारे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक भी जरूर करें और आगे अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर्स के साथ जरूर शेयर कर दें। तो दोस्तों आप देख सकते हो जो Adani group के स्टॉक्स हैं वहाँ पे बहुत ही बड़ा डाउनफॉल जो है वो देखने को मिल चुका है। सारी ही Adani group की कंपनीज नीचे जा रही हैं। The Adani group companies has 85% downside risk. तो अभी भी जो Adani group के स्टॉक्स हैं उनमें बहुत ही बड़ा रिस्क है। This warning seems to be coming true for at least 3 Adani group companies. Here is all you should know. तो तीन Adani group के स्टॉक्स हैं बहुत ही बड़ा डाउनफॉल शो कर चुके हैं, उनमें बहुत ही बड़ी गिरावट जो है वो देखने को मिल चुकी है। तो दोस्तों जो Adani group है एक बहुत ही डिवर्सिफाइड ग्रुप है और इस कंपनी का बहुत ही डिवर्सिफाइड बिजनेस है एंड इसके ग्रुप के स्टॉक्स में बहुत ही बड़ी जो है डाउनफॉल देखने को मिली हुई है। And the hidenberg has accused the group of the stock manipulation and improper use of the tax havens, besides raising concerns about the massive debt, debt accumulated by the Adani group companies. तो एक बात तो ये ट्रू है जो hidenberg की रिपोर्ट में सामने आ रही है कि Adani group ने लोन्स तो बहुत ही बड़ा ले ही रखा है, चाहे Adani group के पास बहुत बड़ा कैश है, अडानी बार-बार कह रहा है कि उसके पास बहुत ही बड़ा कैश रिजर्व है, तो इसलिए कैश की जो रिजर्व हैं उनके कारण जो डेब्ट रीपेमेंट है उनमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो ये तो अडानी बार बार कह रहा है, लेकिन अभी भी लोगों का ट्रस्ट नहीं बन रहा है। तो इसलिए the short seller also said the seven listed Adani group companies have 85% downside risk even if you ignore our investigation and take the company's financials at face value. तो ये एक जो रिपोर्ट में पॉइंट था वो कहीं ना कहीं तक जो ट्रू था। ऑल दो कंपनीज फंडामेंटली बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, कंपनी का बिजनेस सही चल रहा है, फंडामेंटल्स डिसेंट है, प्रॉफिट ग्रो हो रहा है, फंडामेंटल्स इंप्रूव हो रहे हैं और कंपनी का जो बिजनेस है वो भी एक्सपेंड हो रहा है, सेल्स वॉल्यूम भी बढ़ रहे हैं, प्रॉफिट भी बढ़ रहा है। तो फंडामेंटल वो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन दिक्कत कहाँ पे है, क्योंकि जो कंपनीज है उन्होंने लोन बहुत ज़्यादा ले रखा है, जिसके कारण क्या हुआ कि यहाँ पे लोगों में फियर आ गया। फियर होने के कारण क्या हुआ, लोगों ने सेलिंग शुरू कर दी है, जो कि अभी तक भी चालू है, अभी तक भी जो है वो आ, रुक नहीं पा रही है और जो Adani group के स्टॉक्स हैं कंटिन्यूसली नीचे ही जा रहे हैं। तो दोस्तों एक बात तो मान के चलनी होगी कि Adani group के स्टॉक्स जो हैं वो प्रॉब्लम में चल रहे हैं और दूसरा उनके पास कर्जा भी बहुत ज़्यादा है। हाँ, शॉर्ट टर्म में अभी दिक्कतें रह सकती हैं क्योंकि कंपनी के जो फंडामेंटल्स हैं स्ट्रॉन्ग हैं, लेकिन valuations are very very high. क्योंकि दोस्तों दो पैरामीटर होते हैं जो मेनली किसी स्टॉक की प्राइस को इन्फ्लुएंस करते हैं। पहला होता है कि fundamentals, fundamentals means sales volume, revenue generation and the profit. Profit में किस तरह का जो है वो ट्रेंड देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे देखो, तो अब जो कुछ पॉजिटिव न्यूज़ भी बीच में देखने को मिल रही हैं कि कुछ कंपनी जो है वो कह रही हैं कि कि जो डेप्ट है वो फुली सिक्योर्ड है, कोई रिस्क नहीं है, and the Adani group has removed from the under observation by the US rating agency. तो कुछ रेटिंग एजेंसी ने इन पे पॉजिटिव भी जो है वो न्यूज़ दे दी है। लेकिन दोस्तों सबसे बड़ी प्रॉब्लम है डेप्ट की। यदि आप कर्जा लेके अपने पैर पसारोगे, अपने जो बिजनेस है उसको एक्सपेंड करोगे, तो यहाँ पे दिक्कतें तो रह सकती हैं। इसलिए शॉर्ट टर्म में दिक्कतें रहेंगी, लेकिन आप देख सकते हो जो Adani group है अब लीगल एक्शन भी लेने जा रहा है against the Hindenburg. The US firm stands by its 106 page report. तो यूएस फर्म ने जो भी रिपोर्ट पेश की है उस पर उसका स्टैंड जो है वो कायम है, बट Adani group अपनी लीगल ऑप्शंस एक्सप्लोर करेगा और जो डिसेंट एक्शन है वो भी लेगा। लेकिन दोस्तों एक तो बात ये मान के चलनी पड़ेगी कि जो आपका कंपनीज है, डेप्ट रिडन कंपनीज है, हाई डेप्ट कंपनीज है, ऑल उनके पास कैश बहुत ज़्यादा है, लेकिन अब कहीं ना कहीं Adani group को भी ये सोचना पड़ेगा कि किस लिमिट तक जो है वो लोन लेना है, क्योंकि एक होती है डेप्ट इक्विटी रेशो, तो एक लिमिट होती है, उससे ज़्यादा आपको जो है डेप्ट इक्विटी रेशो नहीं इंक्रीज करनी होती है। यदि आपका डेप्ट इक्विटी के कंपैरेटिवली लेस रहता है तो रिस्क कम हो जाता है, लेकिन आप क्योंकि डेप्ट ज़्यादा ले लेते हो तो डेप्ट रीपे नहीं कर पाते हो, तो उससे प्रॉब्लम जो है वो होना ज़रूरी है। लेकिन अभी जब तक कंपनी अपना डेप्ट रिड्यूस नहीं करती है तब तक लोगों में फियर रहेगा। हाँ, क्योंकि अब Adani group भी इसकी तरफ सोचेगा और जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं वो भी इस तरफ जो है जरूर स्टेप्स उठाएंगे कि किस लिमिट तक Adani group को लोन देना है, क्योंकि कल को वो जो आप लोन देते हो उसको रीपे भी करना है, तो Adani group की लाइबिलिटी बनती है और जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं उनको भी अपना पैसा वापस चाहिए। तो एक दिक्कत जो है वो रह सकती है इन द शॉर्ट टर्म। तो इसलिए अभी आने वाले दिनों में भी थोड़ी वॉलेटिलिटी इन स्टॉक्स में रह सकती है, तो इससे आपको जो थोड़ा सा अलर्ट रहने की ज़रूरत है, क्योंकि यदि आप थोड़ा लॉन्ग टर्म का हॉरिजॉन लेके चलोगे तो इन स्टॉक्स में फिर आपको जो है बेनिफिट होता दिखाई दे सकता है। लेकिन अभी आप ऐसे कहो कि वन वीक में, वन मंथ में ये स्टॉक फिर रिकवर करके अपने जो है प्रीवियस जो प्राइसेज है वहाँ पे चले जाएं, तो ये पॉसिबल नहीं है। तो इसमें थोड़ा सा टाइम लग सकता है। आप धीरे धीरे करके इन स्टॉक्स में सिप करते रह सकते हो और लॉन्ग टर्म के लिए बने रहो तो फिर ज़रूर आपका जो पैसा है वो ग्रो होता दिखाई दे सकता है। सो थैंक्स अगेन। हाँ, एक बात एंड में हम ये कहना चाहते हैं कि ये जो रिपोर्ट आई है सारी, जो भी ये कुछ हुआ है, इसके साथ लोगों में काफ़ी अवेयरनेस आई है। Adani group में भी अब थोड़ा सा फियर है कि हमारा डेप्ट है जो रीपे करना है, क्योंकि उनकी भी एक न्यूज़ आई थी कि जो अडानी पोर्ट्स है उन्होंने एक बड़ी अमाउंट जो है वो बैंकों को वापस कर दी है। तो कैश रिजर्व अपने पास जो रख रहे हो उनका कुछ ना कुछ जो कंपनीज है उनको रीपे करना चाहिए। जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस है उनका लो लोन जो ले रखा है उनको रीपे करते रहना चाहिए। आप भी जैसे जनरली दोस्तों, आप जैसे आप कोई लोन लेते हो, आप होम लोन लेते हो, पर्सनल लोन लेते हो, कोई और लोन लेते हो, यदि आप उसकी रीपेमेंट नहीं करते तो इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट पड़ता रहेगा, तो आपका पैसा तो बढ़ रहा है। तो जो लोग उस कंपनीज में पैसा लगा रहे हैं तो इसका मतलब है उन पे इंटरेस्ट से पे इंटरेस्ट पड़ रहा है। तो एक रिस्क है, एक फियर है, पैनिक है, तो एक पैनिक का माहौल बन जाता है और कुछ नहीं है। बाकी बिजनेस में कोई दिक्कत नहीं लग रही है। सो थैंक्स अगेन, मिलेंगे नई वीडियो के साथ। अभी तक यदि आप हमारे चैनल के साथ नहीं जुड़े हो, हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर करके जाएं।